हलो फ्रेंड्स वेलकम टो चनल फ्रेंड्स आजम देखेंगे मुस्लिम महिला किन आधार पर तलाक मान सकती है ग्राउंसर डिवोस इन इलिया इन मुस्लिम सो फ्रेंड्स हमारा वीडियो अन तक देखें लाइक, कमेंट, शेर किजिए, सब्सक्राइब करना न भूलिए मुस्लिम महिला विवा अधिनियम 1945 तलाक के किन किन आधारों को बताया गया है उन सभी को जानेंगी फस्त ग्राउंसर आधिनयाग स्तान पर चले जाना जहां पती के ठिकाने चार साल के उधी के लिए पता न हो इस कंडिशन में पतनी अपने पती से तलाक ले सकती है नेक्स्ट है, कोई रकरखाओ नहीं देना जहां पती कम से कम दो साल के लिए पत्नी को रख रखाव प्रदान करने में विफल रहा है इस कंडिशन में पत्नी अपने पती से तलाक ले सकती है नेक्स है कारवास जहां पती को सात्य अधिक वर्षों से कारवास की सजया हुई है इस कंडिशन में पत्नी अपने पती से तलाक ले सकती है नेक्स है वैवाईक दाइत्व जहां पती वैवाईक दाइत्व को पूरा करने में असमर्थ है इस कंडिशन में पत्नी अपने पती से तलाक ले सकती है नेक्स है लगू विवाह जहां लड़की की शादी 15 साल की उम्र से पहले हुई हो और वो 18 वर्ष की होने से पहले संबन्ध खत्म करने का फैसला करती है क्रूर्ता मिन्स क्रूयल्टी एक जीवन साथी को तलाग का मामला तब तयार कर सकता है जब उसे किसी भी तरह की मानसिक और शारिक चोट पहुचाई जाती हो जिससे उसके जीवन उसके किसी अंग और स्वास्ते को खत्रा हो लेकिन क्रूर्ता की गटना होगी एक शुकला होनी चाहिए यानि की क्रूर्ता लगातार होनी चाहिए इसके कुछ उधार्नों जैसे कि भोजन से वन्ची थोड़ा लगातार प्रताड़ी त्विवार और दहेच प्राप्त करने के लिए गालिया देना ये क्रूर्ता की तहत आती है थैंक यू प्रेंज